नमस्कार दोस्तों, इंकम टेक्स डिपार्टमेंट के दुआरा स्मोल टेक्सपेर को बड़ी रिलीफ दी गई है, अब उन्हें पुराने सालों के इंकम टेक्स के नोटिस नहीं भीजे जाएंगे, जिसके बारे में के हम इस न्यूज में डिसकेशन करेंगे, दोस्तों इंकम 50 lakh या फिर उससे ज्यादा assessment से escape हो गई है, तो उस case में 10 years के अंदर इंकम टेक्स के notices इशू के जा सकते हैं, दोस्तों इंकम टेक्स ओफिसर के दुआरा पुराने सालों के notices इशू कर दिये गए थे, जिसके बाद के case सुप्रीम कोर्ट के पास गया, और सुप्रीम कोर्ट न जाने चाहिए थे, इंकम टेक्स ओफिसर को, इसलिए अब Central Board of Direct Tax के दौरा ये judgment जारी की गई है, यानि कि इंकम टेक्स डिपार्टमेंट के दौरा, जिसमें के बताया गया है, कि ये जो सुप्रीम कोर्ट की judgment है, वो सभी case में applicable होगी, बले ही ये notice court में challenge किया गया हो, या फ 49 को income tax set के, जो के नया introduced किया गया है, उसे यहाँ पर produced किया गया है, कि कब assessment की जा सकती है, time limit क्या है, यानि कि 3 years from the end of the relevant assessment year, unless case fall in subcategory B, or 3 years but not more than 10 years, if the income escaped from the assessment is 50 lakh or more. दोस्तों, यहाँ पर CBDT के दोरा clarify किया गया है, कि सुप्रीम कोर्ड ने कहा था, कि सभी व्यक्तियों को benefit हो देने है, past assessment years के लिए भी, नए section के calling जो ने बनते हैं, इसलिए यहाँ पर CBDT के दोरा कहा गया है, कि assessment year 13, 14, assessment year 14, 15, और assessment year 15, 16 के लिए fresh notice तभी issue किया जाएंगे, य कि हमने उपर discuss किया, यानि कि जो उसकी income escape होगी assessment से, वो 50,00, रुपी से जादा है, यदि उसे कम है, तो इन सालों के notice नहीं issue के जाएंगे, small taxpayer को, यानि कि जिनकी income 50,00, से कम होगी, लेकिन assessment year 16, 17, and 17, 18 के लिए नए section के अंतरगत notice issue के जा सकते हैं, क्योंकि यह within 3 years होंगे, from the end of the relevant assessment year, बले ही व्यक्ति की income 50,00, रुपी से कम है, दोस्तों, यापर सुप्रीम कोड की judgment के according, assessing officer को वो informational material प्रवाइड करना था, जिसके बेसे के वो assessment को reopen करना चाहता है, लेकिन अब assessment year 13, 14, 14, 15, 15, 16 के लिए हिदाय दी गई है, income cash department के द्वारा, assessing officer को कि यह evidence material प्रवाइड करने के फश्रक्ता नहीं है, यदि income escaping assessment जो है, 50,00, रुपी से कम है, क्योंकि इस case में जो assessment है, वो नहीं की जा सकती है, अब assessment time bar हो चुकी है, लेकिन इसके लावाद दूसरे case जो है, यानि के जहाँ पे के व्यक्ति की जो income है, वो 50,00, रुपे से जादा है, assessment year 13, 14, 14, 15, 15, 16 के लिए, या फिर 50,00, से कम भी है, assessment year 16, 17, 17, 18 के लिए, वो उस case में income tax officer ने जो de-assessment के notice issue किये थे, वो नए section के अंतरगत issue करने होंगे, ये notice income tax officer को 30 days के अंदर issue करने है, यानि कि 2nd June 2022 तक, और SSC को जो है, दो हफते का time दिया जाएगा, कि उसे नए section के अंतरगत income tax का notice क्यो होना issue किया जाए, और यदि व्यक्ति जो है time के extension मांगता है, कि उससे reply करने के लिए time चाहिए, तो उस case में assessing officer इसे consider करेगा, जब taxpayer अपनी reply submit कर देगा, तो उस case में income tax officer ये decide करेगा, कि एक fit case है, income tax act के अंतरगत assessment करने के लिए, इस case में assessing officer को order भी pass करना होगा, with prior approval of specified authority, और ये one month के अंदर किया जाएगा, जिस महिने में reply receive हो जाएगा उसे taxpayer से, यदि taxpayer reply नहीं देगा, तो उस case में order one month के अंदर pass किया जाएगा, from the end of the month, जिसमें के ये reply करने के लिए time expire हो गया है, यदि ये fit case है, section 148 के अंतरगत notice issue करने के लिए, तो उस case में वो approval लेके specified authority से notice issue कर और order की copy भी serve करेगा, जो कि इसने 148A के अंतरगत पास किया है, यदि fit case नहीं है, notice issue करने के लिए, तो उस case में जो order पास किया गया 148A के अंतरगत, वो भी SSC को serve किया जाएगा, दोस्तों उमीद करते हैं, आपके लिए यह news useful रहोगी, कि पर लाइक कीजिए और share कीजिए, ताकि सभी लोगों तके जानकारी पहुंच पाए, और वो income tax की compliance कर पाए, यदि आप इस channel को support करना चाते हैं, या फिर आपकी को income tax और GST की query है, तो आप super thanks बटन को use करके वो पूछ सकते हैं, ताकि हम जल से जल आपकी query का जवाब दे पाए, regular GST or tax update के लिए इस channel को subscribe करें, आप हमें telegram app CSF Basing Taxil पर join कर सकते हैं, थाकि आप GST और income tax के regular update अपने mobile पर ही प्राप्त कर सकें,